दोस्तों, आपके लिए खुशखबरी है, Examपुर आपके लिए छियासठवीं बीपीएससी प्रारंभिक परीक्षा में सुनिश्चित सफलता दिलाने हेतु एक विशेष प्रोग्राम लेकर के आई है। और यह प्रोग्राम ऐसा है जिसमें ना तो हम क्लास की गणना करेंगे ना आवर्स की गणना करेंगे। यह व्यक्तिगत निर्देशन के साथ संचालित होने वाला प्रोग्राम है और माना जाता है कि इस प्रोग्राम के पूर्ण होते होते आपको फिर प्रारंभिक परीक्षा में फेल होने का डर नहीं रहेगा। इस प्रोग्राम में हम लोग निःशुल्क पीडीएफ हो चाहे टेस्ट सीरीज का जो भी पार्ट है वह आपको निःशुल्क उपलब्ध करवाएंगे, सौ समय उपलब्ध करवाएंगे। पूरे सिलेबस के साथ तैयार की जाने वाली यह तैयारी आपको निश्चित सफलता दिलाएगी। विशेष जानकारी के लिए आप नीचे दिए गए नंबर पर संपर्क करें।
प्रबल आप सभी का फिर से आज के इस लाइव सेशन में बहुत हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। सबसे पहले आप लोगों को अच्छा लगता है मेरा सेशन तो एक बार स्टार्टिंग में आप लोग शेयर कर दीजिए और लाइक कीजिए। नहीं अच्छा लगता है तो कोई भी फोर्सफुली बात नहीं है, आपको अच्छा लगता है तब करना है, जिसका अच्छा लगता है उसका करो, लेकिन करना जरूरी है, इस बात को याद रखिएगा, ठीक है जी। चलिए हम लोग शुरू करते हैं। अभी हमारे साथ अंकित सिंह, वर्षा सिंह, बहन मेरी, पूजा रानी, अभिराज पाल, अभिषेक पासवान, उसके बाद कृति सिंह, अभिरा, उसके बाद आपके मदेशिया राज, सचिन सैनी, साधना बिंड, उसके बाद कल्पना साक्या, सारी के Akshita Verma, thank you so much, बहुत बहुत धन्यवाद आप सारे साथियों का इस लाइव सेशन में जुड़ने के लिए। हम लोग आते हैं, देखते हैं कि आज का हमारा जो फर्स्ट जो टॉपिक है वो क्या है। आप लोगों को हेडिंग से ही पता लग गया होगा, आपने जो थंबनेल देखा होगा उसी से आपको पता लग गया होगा कि आज हम ये पढ़ाने जा रहे हैं आपको कि फ्रांसीसियों और अंग्रेजों के बीच में किस तरीके से भारत में संघर्ष हुआ और उस संघर्ष का रूप क्या था। देखने में वो संघर्ष क्या लग रहा था, लेकिन वास्तविक रूप से वो संघर्ष क्या था, इसकी मैं चर्चा आपके सामने करने जा रहा हूं। तो चलिए बिना लेट किए हम सबसे पहले अपनी क्लास को आरंभ करते हैं और आपको समझाने और बताने की कोशिश करते हैं और आप लोग अच्छे तरीके से समझने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है जी। अगर अभी तक आपने UPPSC जो आपका लोअर पीएससी मेंस होता है उसमें अगर आपने नहीं लिया है एडमिशन तो आप लोग जरूर ले सकते हैं, उसको ध्यान दीजिएगा आप लोग। अगर आप पैंसठवें बीपीएससी मुख्य परीक्षा की तैयारी करते हैं तो उसमें भी आप ले सकते हैं। जितना जल्दी हो सके Exampur Official App को आप डाउनलोड कर लीजिएगा। तो सबसे पहले मैं एक बार पृष्ठभूमि के तौर पे आपके प्रथम कर्नाटक युद्ध की चर्चा मैं आपके साथ करना चाहता हूं। Anglo-French Struggle का मतलब आपको समझना है कि सीधे तौर पे भारत में अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के बीच किस तरीके से संघर्ष हुआ और वो संघर्ष किस प्लेटफॉर्म के चलते हुआ, वो प्लेटफॉर्म कौन सी थी, वो सारी की सारी बात मैं आपको यहाँ पे बताने की कोशिश करूंगा। अच्छे से आप क्लास में ध्यान देना और आप लोग बहुत बेहतरीन हो, इसमें कोई शक नहीं है, और बस मन लगा के पढ़ना है और अच्छे तरीके से चीज़ों को करना है, ठीक है जी। चलिए आते हैं, सबसे पहले हम बात करते हैं किसकी, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं अपने प्रथम कर्नाटक युद्ध की।
करेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे सबसे पहले आपको समझना क्या है कि सर ये प्रथम कर्नाटक युद्ध हुआ कब था, तो ये 1740 से लेके 1748 ईस्वी के बीच में। सबसे पहले आपको ये समझना है कि प्रथम कर्नाटक युद्ध कब हुआ था, 1740 से लेके 1748 ईस्वी के बीच में। अब नाम से ही आपको स्पष्ट है कि भाई कर्नाटक युद्ध कहने का मतलब क्या है कि सर ये युद्ध कर्नाटक में लड़ा जा, लड़ा जा रहा होगा, लेकिन ये तो बात ऊपर तौर पे आप समझ गए, लेकिन इसका मुख्य जो कारण था वो समझिए कि ये क्यों लड़ा जा रहा था। तो ये कर्नाटक के नवाब के पद के लिए लड़ा जा रहा था, यानी कर्नाटक का नवाब कौन बनेगा और उस किस व्यक्ति को सिंहासन मिलेगा, उस सिंहासन को पाने के लिए कर्नाटक में इस प्रकार की स्थिति हो गई और उसी को कर्नाटक युद्ध के नाम से जानते हैं, जिसमें तीन युद्ध आपको देखने को मिलेगा और तीनों युद्ध की चर्चा आज के क्लास में हमको करना है, ठीक है जी। तो प्रथम कर्नाटक युद्ध क्यों हुआ, तो प्रत्यक्ष रूप से, यानी अगर आप बाहर से देखिए तो सीधे तौर पे क्या लगेगा कि कर्नाटक के नवाब के पद के लिए ये आपकी लड़ाई हो रही है। समझ में आ गया ना आप लोगों को। दूसरा बात, ये संघर्ष दिखाई दे रहा है ऊपर से, लेकिन अप्रत्यक्ष रूप से इसमें क्या हुआ, ब्रिटिश वर्सेस फ्रांस हो गया। तो अब आप पूछोगे कि सर इसका मतलब हमको समझ में नहीं आया कि प्रत्यक्ष तौर पे उनकी लड़ाई, अप्रत्यक्ष तौर पे इनकी लड़ाई क्यों? तो मैंने बोला कि देखो दो ग्रुप आप मान लीजिए, ग्रुप ए और ग्रुप बी। अब इन दोनों ग्रुप में से ये भी चाहता है कि हम राजा बने, ये भी चाहता है कि हम राजा बने, ठीक है। अब इसको ये राजा बनना चाहता है तो इस इसको किसने हेल्प कर दिया, फ्रांसीसियों ने। इसको किसने हेल्प कर दिया, इंग्लिशों ने। अब यहां पे समझिए कि ये दोनों के दोनों राजा वास्तविक रूप से कहीं ना कहीं कमजोर होंगे, तभी तो इनको किसी और शक्ति की जरूरत पड़ी। या दूसरा जो समूह होगा वो पहले ग्रुप से अपेक्षाकृत कंपैरिजन में थोड़ा सा ज्यादा शक्तिशाली होगा, तो उसको एक अपने पक्ष को अच्छे तरीके से रखने और साथ देने की जरूरत थी। जब इन लोगों ने दिया तब फ्रांस क्या चाहेगा कि इस ग्रुप के लिए इसको पराजित करें, तो जब ये दूसरे ग्रुप को हटा हराना चाहता है तो अंग्रेजों से लड़ना पड़ेगा। फिर अंग्रेज जब इस ग्रुप को हराना चाहता है तो किससे लड़ना पड़ेगा, फ्रांसीसियों से। इसीलिए ये बोला गया है यहां पे कि अप्रत्यक्ष रूप से इनडायरेक्टली ये लड़ाई क्या हो गया, ब्रिटेन वर्सेस फ्रांस हो गया। क्या हो गया, ब्रिटेन वर्सेस फ्रांस हो गया। इस बात को कहां पे, भारत में। अब यहां पे एक बात, ये ऊपरी तौर पे तो बात समझ गए, अब थोड़ा सा और इसकी गहराई की हम लोग बात करते हैं, समझते हैं कि क्या हुआ। अब देखो इसी समय क्या होता है कि भाई यूरोप में भी यूरोप में भी यूरोप में भी आपके British versus British versus French हो जाता है। कैसे हो जाता है, तो आप वर्ल्ड history पढ़े होंगे तो नाम सुना होगा आपने ऑस्ट्रिया के उत्तराधिकार के युद्ध, कि ऑस्ट्रिया में क्या स्थिति होगी, वहां पे कौन राजा बनेगा, किस प्रकार। उस युद्ध में भी आपके कौन थे, तो एक तरफ आपका ब्रिटेन था और दूसरे तरफ फ्रांस था। तो आप समझो कि जब वहां पे आग लगी है तो यहां पे स्थिति ठीक होगी नहीं, स्थिति ठीक होगी। तो ये लड़ाई और यूरोप में जैसे ही ब्रिटेन वर्सेस फ्रांस हुआ तो ठीक उसकी स्थिति कहां आके फिट हो गई? भारत में। यानी यहां पे भी ब्रिटिश कंपनी थी और फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी थी, तो यहां पे भी उसका प्रभाव पड़ा और यहां पे भी ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी और फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी आपस में क्या हो गई? लड़ गई। बात समझ में आ गया आप लोगों को? तो यूरोप में इनकी लड़ाई ऑस्ट्रिया के उत्तराधिकार युद्ध में क्या था, इन दोनों एक दूसरे के अगेंस्ट में लड़ रहे थे। ठीक वही सिचुएशन आके कहां पे फिट हो गया आपका, ठीक वही सिचुएशन भारत में, और यहां पे भी एक तरफ आपके ब्रिटिश और दूसरे तरफ फ्रेंच, लेकिन वो डायरेक्टली नहीं बल्कि कर्नाटक के नवाब के पद के मुद्दे पे एक पक्ष को फ्रांसीसी सहयोग करते हैं और दूसरे पक्ष को आपके अंग्रेज सहयोग करते हैं। अब उस पृष्ठभूमि की हम बात करेंगे, उससे पहले हम ये चर्चा कर लेते हैं कि सर जब ये लड़ाई हो रही थी तब फ्रांसीसी गवर्नर कौन था? तो डुप्ले था। ब्रिटिश की तरफ से गवर्नर कौन था? मोर्स था। और ये कहां की मैं बात कर रहा हूं? इंडिया में। यानी ब्रिटिश गवर्नर कौन था? मोर्स। और फ्रेंच गवर्नर कौन था? डुप्ले। और डुप्ले के बारे में मैंने बता दिया कि जैसे ही 1742 में, 1742 में डुप्ले आपका गवर्नर बन के आता है तो फ्रांसीसियों के व्यापार में, फ्रांसीसियों के प्रभुत्व में और फ्रांसीसियों के प्रभाव क्षेत्र में कहीं ना कहीं बहुत ज्यादा वृद्धि देखने को मिलती है। ये बात समझ में आ गया आप लोगों को। अब हम ये चर्चा करने जा रहे हैं कि लड़ाई किस प्रकार से हुई और किस प्रकार से फ्रांसीसियों ने इसमें अपना रोटी सेका। तो चलिए जी, ये लड़ाई किस नाम से जाना जाता है? तो जो प्रथम कर्नाटक युद्ध हुआ वो लड़ाई जाना जाता है सेंट थोमे के युद्ध के नाम से। किस युद्ध के नाम से? सेंट थोमे के युद्ध के नाम से, जो कब लड़ा गया? 1748 में, 1748 में। अब ये लड़ाई कैसे हुई? स्टेप नंबर वन समझिए। क्या हुआ कि इसमें दो पक्षों के बीच में डायरेक्टली लड़ाई होगी। एक तरफ थे फ्रांस और दूसरा तरफ था अनवरुद्दीन। कौन था? अनवरुद्दीन। तो अब आप ये सोचोगे कि सर चलो फ्रांस का तो समझ में आ रहा है, यहां पे अनवरुद्दीन क्या कर रहा था? तो भाई अनवरुद्दीन कौन था? कर्नाटक का नवाब था। तो कर्नाटक के नवाब पे फ्रांसीसियों ने क्या कर दिया? आक्रमण कर दिया। तो भाई उसका सामना कौन करेगा? कर्नाटक के नवाब करेंगे। अनवरुद्दीन ने सामना किया और इस युद्ध में अनवरुद्दीन पराजित हो गया और फ्रांसीसी क्या हो गए? जीत गए। तो सेंट थोमे का जो युद्ध हुआ 1748 ईस्वी में, उसमें फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी ने डुप्ले के नेतृत्व में जो कर्नाटक का नवाब था अनवरुद्दीन, उसको क्या कर दिया? पराजित कर दिया। चलिए जी, ये तो बात हो गई हमारी। अब यहां पे क्या हुआ कि उसके बाद अनवरुद्दीन हार गया। तो हार जाने के बाद क्या अनवरुद्दीन भाग जाएगा, ये छोड़ देगा? नहीं, वो भी तो कुछ ना कुछ पहल करेगा। क्यों? क्योंकि उसके साथ कौन है? इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी। तो अंग्रेज कहीं ना कहीं उसको चढ़ाएंगे, उसको प्रोत्साहन देंगे कि हम तुम्हारे साथ हैं, तुम फ्रांसीसियों पे आक्रमण करो, हम तुम्हारा हेल्प करेंगे। तो उसी समय क्या हुआ कि अनवरुद्दीन का जो पुत्र था, यानी जो कर्नाटक के नवाब के जो पुत्र था, उसका नाम था महफूज खान। इसने क्या किया? फ्रांस पे आक्रमण कर दिया। इसने क्या कर दिया? फ्रांस पे आक्रमण कर दिया। किसने? महफूज खान ने। और ये महफूज खान कौन था? तो कर्नाटक के नवाब अनवरुद्दीन का पुत्र था। अब ये कर दिया। अब आप ये आपके अंदर ये उत्सुकता होगी कि सर इसने जब आक्रमण किया तो आक्रमण करने के बाद हुआ क्या?
उसकी बात बताइए। तो यहां तक बात आपको समझ में आ गया। चलिए, पूरा विश्वास है कि आप लोग अच्छे तरीके से समझ रहे होंगे। अब आगे की चर्चा करते हैं। ये हो गया काम। अब क्या हुआ कि डुप्ले के नेतृत्व में फ्रांसीसी सेना ने अड्यार के निकट, अब जब महफूज खान ने आक्रमण किया तो भाई फ्रांसीसी सेना तो पहले ही कर्नाटक के नवाब अनवरुद्दीन को पराजित कर चुकी थी, तो क्या वो फिर से शांत बैठ जाती? नहीं। अब क्या हुआ, अड्यार के निकट, कहां पे? अड्यार के समीप जो फ्रांसीसी सेना थी फिर से नवाब की सेना को क्या कर दिया? पराजित कर दिया। यानी डुप्ले ने फिर से अपना नेतृत्व कौशल दिखाया, फिर से वह पराक्रम दिखाया और उस पराक्रम के बदौलत वो फिर से क्या हो गया? विजेता। यानी नवाब की सेना को उसने क्या कर दिया? पराजित कर दिया। चलिए जी, अभी भी बात समझ में आ गया, बहुत शानदार, ठीक है जी। अब इसको क्या कर दिया? पराजित कर दिया। अब क्या हुआ कि भाई अब चलो, अब फाइनली क्या हो गया कि ये पूरा का पूरा काम हो गया और कर्नाटक के जो नवाब थे अनवरुद्दीन वो भी पराजित हो गए और साथ ही साथ उनका जो पुत्र था उसने आक्रमण किया था वो भी पराजित हो गया। यानी अब आपको देखने को मिलता है कि भाई फ्रांसीसी सेना कहीं ना कहीं यहां पे जीत गई और अंग्रेजों ने कुछ नहीं किया। लेकिन अंग्रेज अपनी योजना बना रहे थे और उस योजना का प्रभाव आपको द्वितीय कर्नाटक युद्ध में देखने को मिलेगा। तब ये युद्ध हो गया, युद्ध की समाप्ति हुई, तो युद्ध की समाप्ति हुई तो संधि होता है ना, तो ये संधि आप ये मत समझो कि प्रथम कर्नाटक युद्ध की समाप्ति के बाद हुई, नहीं, जो ऑस्ट्रिया का उत्तराधिकार का जो युद्ध चल रहा था आपका यूरोप में, जो ऑस्ट्रिया के उत्तराधिकार का जो युद्ध चल रहा था आपके यूरोप में, उस युद्ध की वहां पे समाप्ति हो गई। क्या हो गई? उस युद्ध की समाप्ति हो गई कब? 1748 में। और जैसे ही वहां पे एक्सला सापेल की संधि हुई तो आप क्या समझोगे? आप ये मत समझ लेना कंफ्यूजन के चलते कि एक्सला सापेल की संधि भारत में हुई थी ना, यूरोप में वो जो संघर्ष खत्म हुआ वो किसके चलते हुआ? एक्सला सापेल की संधि के तहत जो ऑस्ट्रिया का उत्तराधिकार युद्ध था समाप्त हुआ। अब चलो, अब आपकी दुश्मनी कहां पे थी? इन लोगों की दुश्मनी, तो इन लोगों की दुश्मनी यूरोप में थी, किसके किसके बीच में? फ्रेंच और ब्रिटिश के बीच में। अब जैसे ही यूरोप में युद्ध खत्म हुआ तो यहां पे भी युद्ध खत्म करना पड़ेगा, वहां पे शुरू होगा तो यहां पे भी शुरू करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि आपको पता है कि मैंने पहले ही बता दिया कि फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी जो थी पूर्णतः अपने सरकार पे निर्भर थी, यानी सरकार के अगेंस्ट में जाके कोई भी काम वो नहीं कर सकती थी। ये बात मैंने पूरा का पूरा आपको समझाया और बताया, ठीक है। तो एक्सला सापेल की संधि हो गई। एक्सला सापेल की संधि से यूरोप में क्या हो गया? युद्ध समाप्त हो गया। जैसे ही यूरोप में ये युद्ध समाप्त हुआ तो यहां पे भी क्या हो जाता है आपका? युद्ध समाप्त हो जाता है। कहां पे? भारत में। तो अब आप सोचोगे कि सर ये युद्ध हुआ, ये युद्ध समाप्त भी हो गया, अब इस युद्ध से फायदा किसको मिला, ये भी सर पढ़ना जरूरी है। मैंने बोला कि इसको भी बताएंगे। अब इस संधि के प्रावधान के तहत क्या-क्या मिला, ये संधि होता है, आपको पता है कि आगे तो हम लोगों को केवल संधि ही पढ़नी है। तो जब हम संधि की बात करते हैं तो संधि में क्या देखते हैं, किसी पक्ष को कुछ हासिल होता है, किसी पक्ष को कुछ हासिल होता है, किसी कोई पक्ष फायदे में आ जाता है।
कोई पक्ष आपका फायदे में आ जाता है तो कोई नुकसान में आता है, लेकिन संधि का मतलब क्या है, एक बीच का मार्ग निकालना जिसके चलते वो एक क्या बोलते हैं, समझौता हो सके। तो ये समझौता हुआ। अब इस संधि के तहत क्या हुआ, तो इस संधि के तहत दो बात देखिए भाई, अंग्रेज यहां पे क्या चाहते थे कि हम यहां के भारत के क्षेत्रों पे हमारा अधिकार हो जाए, फ्रांस भी यही चाहता था। लेकिन इस संधि के तहत क्या हुआ कि अंग्रेजों को भारत में क्या मिल गया, मद्रास मिल गया। इस संधि के प्रावधानों के तहत, प्रोविजंस के तहत अंग्रेजों को भारत में क्या मिल गया, मद्रास। तो अब आप सोचोगे कि सर फ्रांसीसियों को कुछ मिला, तो याद रखिएगा फ्रांसीसियों को तो मिला, लेकिन कहां मिला, नॉर्थ अमेरिका में मिला। और क्या मिला, लुइसबर्ग फिर से प्राप्त हो गए। तो मैंने क्या बताया कि जो एक्सला सापेल की संधि हुई 1748 में, तो उस संधि के बारे में सबसे पहली बात आपको क्या समझनी है कि वो संधि आपके कहां पे, यूरोप का जो उत्तराधिकार युद्ध था उसके उपरांत हुआ, न कि आपके भारत में हुआ। यह बात समझ में आ गया। जब वहां पे यूरोप में उस उत्तराधिकार युद्ध की समाप्ति हो गई, उस संघर्ष की समाप्ति हो गई, तो अपने आप यहां पे भी आपका क्या हो गया, समाप्त हो गया। चलो जी समाप्त हो गया। अब वहां पे युद्ध की समाप्ति के बाद एक संधि हुई, उस संधि को एक्सला सापेल की संधि के नाम से जानते हैं, जो 1748 में हुआ। उस संधि के तहत आपके ब्रिटेन को भारत में मद्रास पे अधिकार मिल गया और फ्रांसीसियों को नॉर्थ अमेरिका में लुइसबर्ग पे अधिकार मिल गया। इसका मतलब आप क्या समझे कि फ्रांसीसियों का धीरे-धीरे उनको भारत में कमजोर करने की एक जो साजिश या कोशिश अंग्रेजों की थी, वो यहां पे थोड़ी सी सफल होती हुई प्रतीत होती है। अब इस युद्ध से फायदा क्या हुआ, इस युद्ध में दृष्टिगोचर कौन-कौन सी बात हुई, इसको भी हमको समझना और जानना जरूरी है जी। चलिए तो सबसे पहले समझिए, आप सोच रहे होंगे कि इस युद्ध में अंग्रेजों को लाभ हुआ, तो ऐसा नहीं, क्योंकि भाई अंग्रेजों ने डायरेक्टली तो संघर्ष किया नहीं, और जब जब युद्ध हुआ, या तो अड्यार के युद्ध में या तो सेंट थॉमे के युद्ध में, दोनों के दोनों स्ट्रगल में, संघर्ष में आपके फ्रांसीसी सेना ने डुप्ले के नेतृत्व में नवाब की सेना को क्या किया, पराजित किया। तो अगर उस पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो कहीं ना कहीं जो आपकी फ्रेंच आर्मी है वो थोड़ा सा स्ट्रेंथ में दिखती है, थोड़ा सा मजबूत पक्ष उसका दिखाई देता है, लेकिन उनका तो अंग्रेजों से सामना हुआ ही नहीं, तो उन्होंने अंग्रेजों को क्या क्षति पहुंचाई, सीधे सी बात है कोई क्षति नहीं। तो यानी कहने का मतलब है कि इस युद्ध से न ही फ्रांसीसियों को लाभ हुआ और न ही इंग्लिश को, दोनों में से किसी को लाभ हुआ नहीं हुआ। लेकिन सबसे बड़ी बात क्या है कि यहां पे जल सेना का महत्व बढ़ गया, यानी अब ये प्रूफ हो गया कि भारत में अगर अपने आप को आपको एस्टेब्लिश करना पड़ेगा तो आपको अपनी जो जल सेना है उसको क्या करना पड़ेगा, मजबूत करना पड़ेगा। आपको जो आपकी जो नेवी है उसको क्या करना पड़ेगा, स्ट्रॉन्ग करना पड़ेगा। नौसेना को फिर से अच्छे तरीके से मजबूत और फिर से पुनर्गठन की जरूरत पड़ी, यानी यहां पे जल सेना का महत्व बढ़ा और यहां पे जिस तरीके से फ्रांस की सेना ने कर्नाटक के नवाब और उसके पुत्र को गद्दी से हटाने और उसको डिफीट यानी पराजित करने का जो प्रयास किया और उसमें सफल भी रहे, उससे क्या पता चलता है कि और भी जो जितने भी राजा थे उनका कर्नाटक के नवाब से मतलब नहीं था। क्यों? क्योंकि वो पहले से ही कर्नाटक के नवाब के दुश्मन होंगे या किसी न किसी चीज पे उनका उनके साथ मतभेद होगा, तो उन्होंने कॉपरेट नहीं किया, जिससे यह पता चला कि भाई देसी राजाओं की कमजोरी भी इस युद्ध के माध्यम से क्या हो गया, उजागर हो गया। यानी कहीं ना कहीं उन विदेशी शक्तियों को ये लगने लगा कि हम आसानी से अपने काम में सफल हो सकते हैं बिना किसी प्रॉब्लम के। बात समझ गए आप लोग? तो ये चीज, तो क्या क्या फायदा हुआ, तो मैंने बताया कि भाई इस युद्ध की शुरुआत यानी प्रथम कर्नाटक युद्ध की चर्चा करें तो उसकी पृष्ठभूमि में सबसे पहली बात क्या आती है, उस पहले पृष्ठभूमि में आपकी ये बात आती है कि भाई ये युद्ध आरंभ कैसे हुआ। तो ये युद्ध आपके आरंभ होने के पीछे कारण ये था, ये युद्ध आरंभ होने के पीछे आपके कारण ये था, ये युद्ध आरंभ होने के आपके पीछे कारण ये था कि भाई यूरोप में उत्तराधिकार का युद्ध आरंभ हो गया। क्या हो गया? यूरोप में उत्तराधिकार का युद्ध आरंभ हो गया। जब यूरोप में ये युद्ध आरंभ हुआ तो भारत में भी दोनों के दोनों विदेशी शक्ति, वो चाहे फ्रेंच हो चाहे ब्रिटिश हो, वो दोनों भी यहां पे क्या कर रहे थे, स्ट्रगल कर रहे थे। जब वो दोनों यहां पे भी भीड़ गए और वो भीड़ने का उन्होंने माध्यम क्या बनाया, तो कर्नाटक के नवाब का पद। यहां पे फ्रेंच आर्मी ने कर्नाटक के नवाब को और उसके पुत्र को पराजित किया। पराजित करने के उपरांत ये संघर्ष और आगे बढ़ ही रहा था कि यूरोप में एक्सला सापेल की संधि के माध्यम से वहां पे उत्तराधिकार का जो संघर्ष था उसको रोक दिया गया। जब वहां पे संघर्ष आपका रोक गया संधि के माध्यम से, संधि के माध्यम से, ठीक है, संधि के माध्यम से, तो क्या हुआ कि भारत में भी उसकी क्या होगी, समाप्ति होगी। ये तो मैंने आपको सैटरडे वाले क्लास में ही बता दिया था, लेकिन मैंने सोचा कि एक बार रिवीजन करवा देता हूं फिर आगे की चर्चा करता हूं। अब हमको किसके बारे में पढ़ना है, अब हम पढ़ेंगे सेकेंड कर्नाटिक वार के बारे में, और इसमें ध्यान से आप लोग समझिएगा, ध्यान से आप लोग समझना। ये युद्ध का जो आपका समय है वो 1751 से लेके 1755 ईस्वी है। अब मैं थोड़ा सा ना इसको यहाँ पे लिख लिख के भी आपको बताना चाहता हूं कि ताकि आप अच्छे तरीके से समझिए हम किसकी बात कर रहे हैं जी। हम बात कर रहे हैं आपके सेकेंड कर्नाटिक वार के बारे में बात कर रहे हैं। किसके बारे में, तो आप लोग थोड़ा सा समझना क्योंकि अच्छे तरीके से हमको समझना जरूरी है। यहाँ पे सेकेंड कर्नाटक युद्ध की चर्चा कर रहे हैं। अब यहाँ पे देखिएगा, इस सेकेंड कर्नाटक युद्ध की जब हम चर्चा करते हैं तो यहाँ पे दो पक्ष आपके आते हैं। इसका टाइम पीरियड क्या है आपका, 1751 से लेके 1755 से। अब यहाँ पे दो पक्ष आएंगे आपको, देखिएगा दो पक्ष आएंगे। एक कौन सा आएगा आपका, एक तरफ तो आपके ब्रिटिश होंगे यानी इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी, और दूसरी तरफ आपकी कौन सी होगी, तो दूसरे तरफ आपकी होगी फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी। और इन दोनों का मामला किसमें किसमें दखल ये देंगे, तो एक तरफ होगा हैदराबाद के लिए, हैदराबाद का संकट होगा और दूसरी तरफ आपका क्या होगा, कर्नाटक का संघर्ष होगा। क्या होगा? कर्नाटक का। और इन दोनों मामलों में किस तरीके से ये दोनों एक दूसरे के अगेंस्ट में हो जाते हैं, उन सारी बातों को हम यहाँ पे रिवीजन कराते हुए आपको बताने की कोशिश करेंगे और समझाने की कोशिश करेंगे। ठीक है जी, आगे की चर्चा करते हैं। अब चलो मैं आ जाता हूं अपने टॉपिक में। तो सबसे पहले हमने क्या बोला कि द्वितीय कर्नाटक युद्ध की जैसे ही हम चर्चा करते हैं तो इसका टाइम पीरियड कितना हो जाता है, 1751 से 1755 में। ये किसको लेके लड़ाई हुई थी? तो ये लड़ाई हुई थी कर्नाटक के नवाब के पद को लेके। तो आप लोग भी क्या करेंगे, अपने कॉपी में नोट कर लीजिए, ये लड़ाई किसको लेके हुई, तो कर्नाटक के नवाब पद के लिए, कर्नाटक के नवाब पद के लिए। ठीक है जी, और इसमें एक और जुड़ गया, वो कौन सा था, हैदराबाद। ये मैंने बता दिया। तो इस लड़ाई के पीछे फिर से महत्वपूर्ण कारण क्या था, कर्नाटक का नवाब पद। और इस पद को दिलाने के लिए दोनों की दोनों शक्ति, यानी एक तरफ आपके क्या करेंगे, अंग्रेज सहायता करेंगे, दूसरे तरफ आपकी फ्रांसीसी सहायता करेंगे। और उन दोनों सहायता में क्या निकल के आता है वो चीज मैं आपको बता रहा हूं। चलिए जी, कर्नाटक में हैदराबाद के निजाम, सुनिए सुनिए आप लोग, और मराठों के हस्तक्षेप से युद्ध की परिस्थिति उत्पन्न हो गई। कहां पे? कर्नाटक में। कर्नाटक में कैसे युद्ध की परिस्थिति हो गई? तो कर्नाटक में हैदराबाद के निजाम और मराठा, इन दोनों के कारण, इन दोनों के कारण, ये दोनों के दोनों के चलते कर्नाटक में क्या हुआ, इन्होंने हस्तक्षेप किया और उस हस्तक्षेप के कारण युद्ध की परिस्थिति, यानी अब युद्ध होने वाला था, ऐसी परिस्थिति निर्मित हो गई। खूब ध्यान से समझना, मैंने क्या बताया, सेकंड कर्नाटिक वार, कारण क्या था, पृष्ठभूमि क्या थी, तो कर्नाटक के पद के लिए कि कर्नाटक के नवाब पे किसको आपको अपॉइंट किया जाए या कौन नवाब बनेगा उसके लिए हुआ। लेकिन अब आप बोलोगे कि सर प्रथम वार में भी तो यही हुआ था, तो दूसरे वार में क्या अलग है? तो दूसरे वार में मैं आपको यह बताना चाहता हूं कि कर्नाटक में क्या हुआ इस समय कि जो हैदराबाद के निजाम थे और जो मराठा थे उन दोनों ने हस्तक्षेप करना शुरू कर दिया, जिसके चलते युद्ध की परिस्थिति क्या हो गई, उत्पन्न हो गई। अब जब ये युद्ध की परिस्थिति उत्पन्न हो गई तो ये लोग क्या करेंगे, अपना रोटी सेकना शुरू करेंगे। अब हम दिखा रहे हैं कि कैसे ये युद्ध भयावह हो जाता है और किस तरीके से इसमें फ्रेंच वर्सेस आपके ईस्ट इंडिया कंपनी यानी इंग्लिश हो जाता है। अब क्या हुआ देखिए जी, 1748 में हैदराबाद के निजाम का नाम क्या था, आसफ जाह निजामुल मुल्क का देहावसान हो गया। देखिए जी पॉइंट समझना, अभी तक क्या जुड़ रहा था इसमें, कर्नाटक जुड़ रहा था, ठीक है, कर्नाटक जुड़ रहा था। अब इसमें क्या जुड़ गया, हैदराबाद जुड़ गया। खूब ध्यान से आप लोग समझना, अपने कॉपी में नोट करते रहिएगा, फिर बहुत बेहतरीन से समझ जाओगे। हुआ क्या कि 1748 में जो हैदराबाद का नवाब था, जिसका नाम आप लोग जानते हैं निजामुल मुल्क, उसका क्या हुआ, देहावसान का मतलब वो डेथ हो गया। जब उसका डेथ हो गया, यानी किसकी सिचुएशन की बात कर रहा है, हैदराबाद की, तो हैदराबाद में क्या हुआ कि मुजफ्फर जंग और नासिर जंग के बीच में क्या हुआ? उत्तराधिकार के लिए युद्ध। तो मैंने क्या बताया, यहां पे नोट करते हैं हम लोग, यानी हैदराबाद में क्या हुआ कि एक तरफ आपके मुजफ्फर जंग और दूसरे तरफ आपके नासिर जंग। तो अभी हम लोग नोट कर लेते हैं, यहां पे आप लोग भी नोट कर लीजिए। हैदराबाद में क्या होता है? मुजफ्फर जंग, मुजफ्फर जंग वर्सेज नासिर जंग हो जाता है, वर्सेज नासिर जंग। और ये दोनों के दोनों क्या होते हैं? भाई होते हैं। अब ये क्या चाहेगा? मुजफ्फर जंग चाहेगा मैं शासक बनूं और नासिर जंग चाहेगा मैं शासक बनूं। कहां पे बनूं? हैदराबाद में। तो हैदराबाद में ये हो गया। अब फिर से आते हैं अपने पॉइंट पे, खूब प्यार से समझना। तो यानी किसके किसके बीच में हैदराबाद की लड़ाई हो गई? तो एक तरफ थे आपके मुजफ्फर जंग और दूसरे तरफ कौन थे आपके नासिर जंग। अब इन दोनों पक्षों में से कोई किसी का पक्ष लेगा ना, तो मैं ये रिवील करूंगा कि फ्रांसीसियों ने किसका पक्ष लिया और आपके अंग्रेजों ने किसका पक्ष लिया। अब ये समझिए आप लोग, खूब प्यार से समझना, आज बहुत ही बेहतरीन टॉपिक है, केवल पेशेंस रखिएगा। अब क्या हुआ, तो हैदराबाद में तो समझ में आ गया आप लोगों को, हैदराबाद में क्या स्थिति हो गई, मुजफ्फर जंग वर्सेस नासिर जंग। अब बात करते हैं कर्नाटक में। कर्नाटक में क्या हुआ जी, तो नवाब जो अनवरुद्दीन था, नवाब अनवरुद्दीन वर्सेज नवाब अनवरुद्दीन के पहले जो नवाब था उस नवाब दोस्त अली के दामाद चंदा साहिब। क्या हो गया कर्नाटक में, क्या हो गया, अनवरुद्दीन वर्सेस चंदा साहिब। कर्नाटक में आप लोग नोट कीजिए, कर्नाटक में क्या हो गया, अनवरुद्दीन। एक तरफ कौन आ गया साथियों, अनवरुद्दीन, और दूसरे तरफ कौन आ गया, चंदा साहिब वर्सेस चंदा साहिब। अब इस चंदा साहिब को औरत मत समझने लगे आप लोग, चंदा साहिब। तो मैंने दो चीजें क्लियर कर दी ना। मैंने क्या बताया कि हैदराबाद में किसके किसके बीच में संघर्ष होगा, तो एक तरफ आपके होंगे मुजफ्फर जंग और दूसरी तरफ होंगे नासिर जंग। समझ गए। मैंने कर्नाटक में क्या बताया, एक तरफ होंगे आपके अनवरुद्दीन और एक तरफ होंगे आपके चंदा साहिब। कौन होंगे, चंदा साहिब। अब उन दोनों के बीच में क्या होता है मामला, आप लोग समझिएगा खूब अच्छे से। तो अब मैंने क्या बोला कि हैदराबाद में क्या होता है, हैदराबाद में देखिए नासिर जंग किसका साथ देता है, नासिर जंग किसके साथ मिल जाता है, ब्रिटिश के साथ। तो अब मैं यहां पे लिखता हूं नासिर जंग किसके साथ मिल जाता है, ब्रिटिश के साथ। तो हैदराबाद में अंग्रेजों के पाले में कौन पड़ गया, नासिर जंग। जब अंग्रेजों के पाले में नासिर जंग पड़ गया तो फ्रेंच के पाले में कौन पड़ा आपका, तो मुजफ्फर जंग। कौन पड़ा, मुजफ्फर जंग। यानी एक चीज आप लोग क्लियर समझ गए कि हैदराबाद का जो उत्तराधिकार युद्ध था उसमें अंग्रेजों ने किसका साथ दिया, नासिर जंग का, और फ्रांसीसियों ने किसका साथ दिया, मुजफ्फर जंग का। समझ में आ गया। चलो जी आगे की चर्चा करते हैं, खूब प्यार से समझना आप लोग, बहुत इंटरेस्टिंग है। अब कर्नाटक की बात करते हैं तो मैंने क्या बताया, तो मैंने बताया कि हैदराबाद की अगर बात करें तो नासिर जंग ने किसका साथ दिया, ब्रिटिश का। मुजफ्फर जंग किसके तरफ, फ्रांसीसियों के तरफ। चलिए अब कर्नाटक की बात करते हैं। दोस्त अली जो था, दोस्त अली जो था वो क्या था आपके, दोस्त अली किसके साथ चला गया, ब्रिटिश के साथ। और चंदा साहिब किसके साथ चले गया? फ्रेंच के साथ। यानी दोनों लोगों में हो गया। तो मैंने क्या बताया कि कर्नाटक में नवाब अनवरुद्दीन वर्सेज दोस्त अली के दमाद चंदा साहिब के बीच में संघर्ष, और इस प्रकार से दोस्त अली किसके साथ जुड़ गया? ब्रिटिश के साथ। और चंदा साहिब किसके साथ जुड़ गई? फ्रेंच के साथ। तो इसको भी नोट कीजिए आप लोग। फ्रेंच के साथ यहां पे कौन सा जुड़ गया? चंदा साहिब, ठीक है जी। और यहां पे कौन जुड़ गया आपका? दोस्त अली। तो आपको ये गुट स्पष्ट हो गया ना कि अब जब हैदराबाद के लिए लड़ाई होगी तो यानी कैसा गुट बनेगा, तो एक तरफ होंगे अंग्रेज और नासिर जंग, एक तरफ होंगे फ्रांसीसी और मुजफ्फर जंग। जब ये लड़ाई आपकी कर्नाटक में होगी तो अंग्रेज किसका साथ देंगे? दोस्त अली का। और फ्रांसीसी किसका साथ देंगे? चंदा साहिब का। ये मामला क्लियर हो गया आप लोगों को? शानदार, खूब अच्छे से समझिए आप लोग, ठीक है, खूब अच्छे से समझना आप लोगों को। अब ये समझ में आ गया तो गुट एक बार आप लोग देख लीजिए कि हैदराबाद में जो गुट बना, नासिर जंग ब्रिटिश के साथ, मुजफ्फर जंग फ्रांसीसी के साथ, कर्नाटक में जो गुट बना दोस्त अली ब्रिटिश के साथ और चंदा साहिब फ्रांसीसी के साथ। चलो अब ये गुट बन गया। अब क्या करेंगे हम लोग? लड़ाई करवाए ना, चलिए जी लड़ाई करवाते हैं। खूब ध्यान से समझना आप लोग, और आप लोग इतने अच्छे से समझ जाओगे आज कि एकदम मूवी की तरह हो जाएगा ये बात। अब क्या हो गया संघर्ष? अब देखिए, अब यानी गुट बना, गुट क्या बना कि एक तरफ आपके मुजफ्फर जंग, और मुजफ्फर जंग कहां के? हैदराबाद के। कहां के? हैदराबाद के। फिर कौन सा? चंदा साहिब। चंदा साहिब कहां के? कर्नाटक के। और फ्रांसीसी, यानी कहने का मतलब ये दोनों के दोनों लोग किसके साथ मिल गए? फ्रांसीसियों के साथ। अब इस प्रकार से अब तीनों की तीनों सेना एक हो गई, यानी फ्रांसीसियों की, चंदा साहिब की और मुजफ्फर जंग की। अब ये किसके विरुद्ध लड़ाई करेंगे? अंग्रेजों के विरुद्ध। अब अंग्रेजों के विरुद्ध कौन हो जाएगा? अब यहां पे यानी अनवरुद्दीन। अनवरुद्दीन कौन था? कर्नाटक का नवाब। अब एक सबसे पहले किसको हराना है? कर्नाटक के नवाब अनवरुद्दीन को फिर से पराजित करना है, जिसका समर्थन कौन कर रहा है? अंग्रेजी सेना कर रही है। चलिए जी, ये बात समझ में आ गया आप लोगों को। अब हम आगे की चर्चा करते हैं। 3 अगस्त सत्रह सौ उनचास ईस्वी को क्या हुआ? अकबर का अंबर का युद्ध हुआ। यहां पे गलती से लिख दिया गया, आप लोग नोट कर लीजिएगा, अंबर का युद्ध। क्या हुआ? अंबर का युद्ध। अब इस अंबर के युद्ध में क्या होता है, और ये अंबर कहां पे है? बेलोर के निकट। अब ये आठ तीन अगस्त सत्रह सौ उनचास को डेट याद रखना आप लोग, 3 अगस्त 1749 को क्या होता है? अंबर का युद्ध। तो किसके किसके खिलाफ होगा? तो एक साथ ये रहेंगे, यानी मुजफ्फर जंग, चंदा साहिब, फ्रांसीसी एक साथ, और वो किसके खिलाफ लड़ेंगे? अनवरुद्दीन, जिसका समर्थन कौन करेगा? नासिर जंग करेगा और ब्रिटिश करेगा। अब ये दोनों काम आप लोग समझिएगा, खूब प्यार से समझना आप लोग।
हाँ जी चलिए, आप लोग अच्छे से समझ रहे हैं, बहुत बढ़िया। केवल ध्यान देना, एक बार ध्यान देने की जरूरत है, कंसंट्रेशन। अब यहां पे क्या हुआ, लड़ाई हुई। अब इस अंबर के युद्ध में क्या हुआ, इस अंबर के युद्ध में कर्नाटक का जो नवाब था अनवरुद्दीन, वो क्या हो गया, मारा गया। यानी अनवरुद्दीन का काम अंबर के युद्ध में खत्म हो गया। तो अब आप सोचोगे कि सर अब क्या होगा, अनवरुद्दीन तो समाप्त हो गया। तो भाई अनवरुद्दीन का पुत्र था, उसका नाम क्या था, मोहम्मद अली। अब उसने देखा कि पिताजी मारे गए हैं तो हमको भी मारेगा, तो भलाई क्या है, यहां से भाग जाओ। तो जो आपका मोहम्मद अली था वो भाग गया। कर्नाटक पे क्या हो गया, चंदा साहिब का अधिकार हो गया। तो जब अनवरुद्दीन मर गया, जब अनवरुद्दीन मर गया तो क्या होगा, तो कर्नाटक पे कौन हो गई, चंदा साहिब स्टार्टिंग में जीत गई। कौन हो गई, चंदा साहिब। तो ध्यान रखिएगा आप लोग, क्या हो गया, चंदा साहिब, यानी ये जीत गई और ये क्या हो गए, हार गए। यानी जो अनवरुद्दीन था वो क्या हो गया, पराजित हो गया। देख लीजिए आप लोग, खूब ध्यान से समझना आप लोग कि अनवरुद्दीन का काम समाप्त, यानी कर्नाटक में फ्रांसीसियों की सहायता से कौन, किसने अपना सरकार बना लिया, या राजा बन गया, चंदा साहिब बन गया जी। चलिए फ्रांसीसियों ने इसको तो जिता दिया। अब आगे की चर्चा करते हैं, यानी कर्नाटक पे अंबर के युद्ध के बाद चंदा साहब का अधिकार हो गया। डुप्ले, अब जब चंदा साहिब को इसने शासक बनाया फ्रांसीसियों ने, तो ये भी कुछ अपना स्वामी भक्ति दिखाएंगे ना, ये भी कुछ ना कुछ देंगे। तो डुप्ले को क्या मिल गया, पौंडीचेरी के निकट क्षेत्र प्राप्त हुआ। वो क्षेत्र बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट था, वो क्षेत्र आपका प्राप्त हो गया किसको, डुप्ले को। किस खुशी में, क्योंकि उन्होंने क्या बनाया, तो चंदा साहब को कर्नाटक दिलवा दिया। किसको मार के, अनवरुद्दीन को पराजित करके। किस युद्ध में, अंबर के युद्ध में। चलो जी, ये बात तो समझ गए हम लोग, यानी कर्नाटक वाला मामला क्लियर हो गया कि अनवरुद्दीन पराजित और चंदा साहब को कर्नाटक मिल गया। चलिए अब आगे की बात करते हैं, अब आगे की बात करते हैं। नासिर जंग की हत्या कर दी गई। अब नासिर जंग का भी काम समाप्त। मुजफ्फर जंग क्या हो गया, हैदराबाद का नवाब बन गया। अब मैंने, अब देखो यहां पे फिर से आ जाते हैं, कौन, मुजफ्फर जंग। यानी कहने का मतलब कि नासिर जंग की हत्या हो गई और मुजफ्फर जंग क्या हो गया, आपका शासक बन गया। यानी आरंभिक में आप क्या देखते हैं कि डुप्ले ने, यानी फ्रांसीसी में, फ्रांसीसियों ने हैदराबाद में मुजफ्फर जंग को शासक बना दिया और कर्नाटक में चंदा साहिब को शासक बना दिया। और इस प्रकार से ये अंग्रेजों का काम प्रथम चरण में क्या कर दिया, समाप्त कर दिया। यानी अंग्रेजों की दाल यहां पे नहीं गली। पहले एक बार बता दीजिए कि आप लोग यहां तक कॉन्सेप्ट समझ गए हैं कि नहीं समझ गए। इस चीज को समझिए, मैंने क्या बताया कि हैदराबाद में मुजफ्फर जंग को और कर्नाटक में चंदा साहिब को फ्रांसीसियों ने क्या करा, उनको नवाब पद दिलवा दिया। और जब उनको नवाब पद दिलवाए तो उसके बदले में उनको क्या हुआ, प्रॉफिट भी हुआ। एक बार सारे के सारे लोग शेयर कर दीजिए, अच्छा लगता है तो। आप लोगों को यहां तक समझ में आ गया? अगर आ गया है तो बता दीजिए। साधना इतना बेस्ट मैं बता रहा हूं, अगर बहन इसमें कंफ्यूजन हो रहा है ना तो हमको नहीं लगता कि जीवन में और कोई आपको समझा पाएगा। मैं पूरा का पूरा दोनों चीज लेके चल रहा हूं कि आपको एक स्थिति भी दिखाऊं और उधर भी पढ़ाऊं। अगर यहां पे समझ में नहीं आ रहा है तो बहन हमको जहां तक लगता है कि कोई और नहीं समझा सकता है। सबसे पहले बताइए आप लोग, समझ गए? किसी को भी कोई दिक्कत नहीं है ना? एक बार सारे के सारे साथी अगर आप लोगों को पसंद आ रहा हो तो सब लोग एक बार लाइक कर दीजिएगा आप लोग। ये बात समझ में आ गया? चलो अब आगे की चर्चा करते हैं। यह प्रथम चरण क्या हो गया? समाप्त हो गया। अब लेकिन क्या होता है कि थोड़ा सा स्थिति चेंज हो जाता है। अब यहां पे अंग्रेज अपनी शक्ति दिखाते हैं और अंग्रेज अपना क्या दिखाएंगे? क्षमता दिखाएंगे। तो अब देखिए जी क्या होगा। अब ये जो मुजफ्फर जंग जो आपका हैदराबाद का नवाब बना था, यानी मैंने क्या बताया कि मतलब ये जो द्वितीय कर्नाटक युद्ध के प्रथम चरण की बात करें तो उस प्रथम चरण में कहीं ना कहीं फ्रांसीसियों ने अपना प्रभाव दिखाया और अपने पक्ष के लोगों को क्या बना दिया? नवाब पद, और उसके बदले में उनको बहुत सारे लाभ भी प्राप्त हुए। चलिए जी, अब क्या हुआ, मुजफ्फर जंग हैदराबाद का नवाब तो बना, लेकिन 1785 ईस्वी के अंत में चलो मुजफ्फर जंग के पद पर आसीन होने से पहले ही उसकी हत्या हो गई। अब क्या हुआ सेकेंड फेज में जी, सेकेंड फेज में तो अब हम थोड़ा आगे की बात करते हैं। तो प्रथम चरण में मैंने आपको समझा दिया, अब हम फिर दूसरे चरण की बात करेंगे। दूसरे चरण में क्या लिखेंगे, फिर सेम चीज लिखेंगे हम लोग। क्या लिखेंगे, एक तरफ आपके कौन, आपके इंग्लिश, दूसरे तरफ आपके कौन आ जाते हैं, फ्रांसीसी आ जाते हैं। फिर मैंने क्या बोला, एक तरफ आपके हैदराबाद और दूसरी तरफ कौन आ जाता है आपका, कर्नाटक आ जाता है। तो मैंने क्या बोला कि इधर कौन था आपका, चंदा साहब, इधर कौन था आपका, चंदा साहब, और इधर कौन था आपका, मुजफ्फर जंग। कौन था आपका, मुजफ्फर जंग। ठीक है जी, समझना। इधर कौन था आपका, नासिर जंग। कौन था, नासिर जंग। और इधर कौन था आपका, अनवरुद्दीन। तो मैंने क्या बोला कि पहले फेज में क्या हुआ, ये दोनों के दोनों पराजित हो गए, ये दोनों के जीत गए। लेकिन अब हम दूसरे चरण की बात करते हैं। दूसरे चरण में क्या होता है, तो अब एक, एक तरफ अंग्रेज समझना और दूसरे तरफ फ्रांस समझना। अब दूसरे चरण की हम बात करते हैं, एक तरफ हैदराबाद और दूसरे तरफ ये। अब मैंने क्या बोला कि भाई मुजफ्फर जंग की यहां पे क्या हो गई, डेथ हो गई, यानी मुजफ्फर जंग मर गया, यानी पद ग्रहण करने से पहले ही मुजफ्फर जंग का क्या हो गया, डेथ हो गया। यानी मुजफ्फर जंग का जैसे ही डेथ होता है तो कुछ मामला क्लियर होगा। चलो आगे की चर्चा करते हैं, खूब ध्यान से समझते जाना आप लोग। मुजफ्फर जंग की पद पर आसीन होने से पूर्व उसकी क्या हो गई, मृत्यु हो गई। अब क्या होगा स्थिति, लेकिन अभी भी चंदा साहिब वहां पे है, कर्नाटक में है। चलिए आगे की बात करते हैं। नासिर जंग का जो छोटा भाई था, नासिर जंग का जो छोटा भाई था उसका नाम क्या था, सलावतगंज। क्या नाम था उसका, सलावतगंज। समझिएगा किसका, नासिर जंग का। और नासिरगंज किसे, किसके पक्ष में था, तो ये नासिरगंज आपके अंग्रेजों के पक्ष में था, यानी अंग्रेजी इसका साथ दे रहे थे। तो उसका जो छोटा भाई था सलावतगंज, वो हैदराबाद का क्या बना, नवाब बना। क्या बना, नवाब बना। यानी मैंने क्या बताया यहां पे कि मुजफ्फर जंग मर गया तो यहां पे कौन बना नवाब, सलावतगंज। कौन बना, सलावत जंग या सलावतगंज। अब इसको बनाया, किसने बनाया, तो फ्रांसीसियों ने बनाया। तो फ्रांसीसी को इसने क्या दिया उपहार, उत्तरी प्रदेश दे दिया। क्या दे दिया, उत्तरी प्रदेश दे दिया। अब नेक्स्ट बात करते हैं, 1751 में फिर एक स्थिति आई। क्या आया कि जो तंजावर के शासक थे, जो आपके मैसूर के शासक थे और जो मराठा सरदार मुरारी राव थे, इन लोगों ने किसके साथ मिलकर अपना गुट बनाया? अंग्रेजों के साथ। यानी अब द्वितीय चरण में अंग्रेजों की क्या हो रही? एंट्री हो रही है। क्या हो रही है द्वितीय चरण में अंग्रेजों की एंट्री? किसके साथ? तो तंजावर के शासक को अपने पक्ष में कर लिया, मैसूर के शासक को अपने पक्ष में कर लिया और मराठा सरदार को भी अपने पक्ष में कर लिया। अब भाई कुछ ना कुछ परिवर्तन तो दिखेगा। अब मैं परिवर्तन बता रहा हूं कि क्या दिखेगा। जब अंग्रेज और फ्रांसीसी, जब अंग्रेज और फ्रांसीसी, समझिए आप लोग, जब अंग्रेज और फ्रांसीसी दोनों के दोनों त्रिचिनापल्ली की घेरेबंदी में लगे थे, उसी समय रॉबर्ट क्लाइव ने क्या किया, गवर्नर सैंडर्स को कर्नाटक की राजधानी अर्काट पे आक्रमण देने का सलाह दे दिया। यही मेन मसला हो गया। यानी द्वितीय चरण में रॉबर्ट क्लाइव आया और रॉबर्ट क्लाइव ने अपनी कूटनीति का परिचय यहां पे दिया। कैसे दिया? तो उसने बोला कि सारे के सारे लोगों का फोकस किस पे है? तो सारे के सारे लोगों का फोकस त्रिचिनापल्ली पे है, उसकी घेरेबंदी में सारे लोग लगे हुए हैं। आप क्या करो, यानी जो गवर्नर था सैंडर्स, उसको बोला किसने? रॉबर्ट क्लाइव ने, कि तुम क्या करो कि कर्नाटक की राजधानी, यानी कर्नाटक में अभी भी कौन है? चंदा साहेब है। कौन है आपकी? चंदा साहेब है। और चंदा साहेब किसकी सहायता से बनी है? फ्रांसीसियों की सहायता से बनी है। तो उसने क्या बोला कि जाके कर्नाटक की राजधानी अर्काट पे आक्रमण कर दो, क्योंकि वहां पे तो कोई सेना है नहीं। यानी कर्नाटक के नवाब और साथ ही साथ हैदराबाद के नवाब किसके साथ गए होंगे लड़ने के लिए? तो फ्रांसीसियों के साथ। कहां पे? त्रिचिनापल्ली में। बढ़िया मौका है, यहां पे कर दो। अगस्त सत्रह सौ इक्यावन ईस्वी में क्लाइव ने क्या किया? अर्काट पे विजय प्राप्त कर ली। लो जी, यानी कर्नाटक की राजधानी पे ही प्राप्त कर लिया विजय। किसने? क्लाइव ने। अब क्या कुछ बचा? ना बचा। यानी प्रथम चरण में फ्रांसीसियों का पलड़ा भारी और द्वितीय चरण में अंग्रेजों का पलड़ा भारी। राजा खान ये चंदा साहेब के पुत्र थे, व्यवस्थापूर्ण पीछे हटना पड़ रहा। अब भाई देखो ना, राजा खान चंदा साहेब कहां पे गए थे? वहां पे त्रिचिनापल्ली में। तब राजा खान के पास क्या ताकत, उनको हटना पड़ा पीछे। अब इस हटने के चलते क्या हुआ, तो देखिए आप लोग, इस हटने के चलते क्या हुआ, सारा का सारा मामला यहां पे हो गया। यानी क्लाइव और लॉरेंस ने, क्लाइव और लॉरेंस ने अंतिम जो अपना लड़ाई है किसके विरुद्ध? चंदा साहेब और लॉ के विरुद्ध। ये चंदा साहेब, ये लॉ कौन था? फ्रांसीसी अधिकारी। चंदा साहेब कौन थे? कर्नाटक के आपके नवाब। और एक तरफ क्लाइव, रॉबर्ट क्लाइव और लॉरेंस कौन था? उस समय का गवर्नर था। इन दोनों ने क्या किया, मिलके आपके चंदा साहेब और लॉ यानी फ्रांसीसियों को क्या कर दिया? पराजित कर दिया। यानी कहने का मतलब क्या है, कर्नाटक की राजधानी अर्काट पे भी अधिकार कर लिया और त्रिचिनापल्ली पे वहां पे जाके लॉ और साथ ही यानी फ्रांसीसी आर्मी और किसको, चंदा साहब, दोनों को मिलके क्या कर दिया, हरा दिया। समझ में आ गया ना आप लोगों को? चलिए जी, बहुत बेहतरीन मामला है। यानी आप क्या समझे कि कर्नाटक की राजधानी अर्काट पे भी आक्रमण कर लिया और त्रिचिनापल्ली में भी जाके चंदा साहेब और जो फ्रांसीसी अधिकारी थे उसको हरा दिया।
अब यहां पे क्या हो जाती है, चंदा साहिब की मृत्यु हो जाती है। क्या हो गई? चंदा साहिब की मृत्यु, यानी चंदा साहिब गए। अब क्या हुआ, मुहम्मद अली को कर्नाटक का नवाब बना दिया गया। मैं क्या बोला कि मुजफ्फर जंग खत्म, यहां पे किसको बनाया गया, सलावत जंग पे। यहां पे क्या होता है, चंदा साहब की डेथ हो गई। क्या हो गई जी? चंदा साहब की डेथ हो गई। चंदा साहब की जब डेथ हो गई तो किसको शासक बना दिया गया? मुहम्मद अली को बना दिया गया। किसको बना दिया गया? मुहम्मद अली को। तो मैंने क्या बताया कि प्रथम चरण, ये फेज वन है, ये फेज वन है और ये फेज टू है। यानी प्रथम चरण में किसका वर्चस्व था? फ्रांसीसियों का। और द्वितीय चरण में किसका वर्चस्व हो गया? अंग्रेजों का वर्चस्व हो गया। यानी चंदा साहब भी गई और उधर वो भी गया। चलो जी आगे की चर्चा करते देखते हैं क्या हुआ कि मोहम्मद अली नवाब बन गया। डुप्ले, मराठा और मैसूर एक ग्रुप बने और इन्होंने क्या किया, सत्रह सौ तिरपन ईस्वी में फिर से त्रिचिनापल्ली पे क्या कर दिया, घेरा डाल दिया। किसने? अब देखो, डुप्ले, मराठा और मैसूर, ये दोनों के दोनों मराठा और मैसूर पहले क्या थे, अंग्रेजों के साथ मिलकर इन्होंने पराजित किया। फिर अभी किसके साथ मिल गए, डुप्ले के साथ मिल गए और 1753 में फिर से त्रिचिनापल्ली का घेरा डाल लिया। लेकिन इसी समय क्या हुआ, ये अब स्थिति सुधर रही थी, यानी अगर तृतीय चरण का आरंभ होने वाला था उस समय फिर से डुप्ले अपना इफेक्टिव रोल में आता, लेकिन उससे पहले क्या हुआ कि कहीं ना कहीं ये स्थिति क्या हो गया, गड़बड़ हो गया। यानी जब डुप्ले अपने रोल में आया तो उसी समय जो सरकार थी, फ्रांस की सरकार, उसने क्या कर लिया, डुप्ले को फ्रांस वापस बुला लिया। वो बोला कि भाई अब ज्यादा युद्ध की जरूरत नहीं, हम तुम्हारे युद्ध और तुम्हारे नीति से परेशान हो गए। लेकिन बताया जाता है कि डुप्ले अगर और रह जाता तो स्थिति कुछ और होती। क्या होता, स्थिति कुछ और होती, कुछ और आपको देखने को मिलता, क्योंकि डुप्ले ने तृतीय चरण का आरंभ कर दिया था और त्रिचिनापल्ली पे फिर से नियंत्रण बना लिया था। कर्नाटक पे के अर्काट को भी जीत लेता और फिर से अपने पसंद के लोगों को नवाब बना देता। लेकिन यहां पे डुप्ले को वापस बुला लिया गया और किसको शासक बना दिया गया, गोडेहियू को। और इसके बारे में बताया जाता है कि ये अयोग्य था, इसके पास निर्णय लेने की कोई क्षमता नहीं थी और अंग्रेजों से इसने क्या कर लिया, समझौता कर लिया। यानी 1755 में क्या हो गई, पांडिचेरी की संधि हो गई और इस संधि के बाद युद्ध क्या हो गया, समाप्त हो गया। और ये संधि करने वाला क्या था, गोडेहियू, क्योंकि डुप्ले के तरह उसके पास उतनी शक्ति और क्षमता आपकी नहीं थी। तो बात समझ में आ गया। 1755 में फ्रांस और इंग्लैंड के बीच में क्या हुआ, सप्तवर्षीय युद्ध शुरू हो गया और पांडिचेरी क्या हो गया, पांडिचेरी की जो संधि थी अप्रासंगिक। तो मैंने क्या बताया, पहला पॉइंट मैंने बताया कि गोडहियू आया और अंग्रेजों के साथ समझौता करके पांडिचेरी की संधि के तहत युद्ध समाप्त कर दिया। लेकिन उसी समय क्या हुआ कि 1755 में अंग्रेज और फ्रांसीसियों के बीच सप्तवर्षीय युद्ध की शुरुआत हो गई।
जब वहां पे युद्ध की शुरुआत हुई तो फिर यहां पे भी युद्ध की शुरुआत होगी, तो फिर से अब यहां पे तृतीय कर्नाटक युद्ध होगा और उसमें हम समझेंगे कि क्या-क्या होता है। तो पहले सारे के सारे साथी बता दें कि यहां तक की बात आपको ए टू जेड अच्छे से समझ में आ गई कि नहीं। जहां तक हमको विश्वास है कि आप लोग, आप लोगों से बेहतरीन इस टॉपिक को कोई नहीं समझ सकता है और ना कोई आज तक समझा होगा। तो आप लोग बताइए पहले कि सारे के सारे लोगों को समझ में आ गया कि नहीं। हाँ, युद्ध समाप्त, लेकिन उसी समय प्रिंस क्या हुआ, उसी समय फिर से यूरोप में आपकी सप्तवर्षीय युद्ध की शुरुआत हो गई। और उस सप्तवर्षीय युद्ध में किसके किसके अगेंस्ट में लड़ाई हो गया, तो सप्तवर्षीय युद्ध में आपके एक तरफ फ्रांस और दूसरी तरफ इंग्लिश, यानी जो युद्ध की संधि के तहत युद्ध समाप्त हुआ था, फिर से अब युद्ध क्या हो गया, आरंभ हो गया। तो बता दीजिए समझ में आ गया? हमको जहां तक लगता है कि बहुत बेहतरीन आप लोगों को समझ में आ गया होगा। क्लियर हो गया ना? ठीक है साधना, कोई दिक्कत नहीं है। आगे समझ में साधना, बहुत बढ़िया। देखो साधना बोल रही थी कि भैया नहीं समझ में आ रहा है, देखो कितने अच्छे तरीके से समझ में आ रहा है। Gaurav Mathur thank you so much भाई, बहुत बहुत धन्यवाद। जेंट्स है, जेंट्स है शुभम, समझ में आ गया? चलिए जी, एकदम साधना एकदम स्लो पढ़ा रहे हैं, तेज कहां पढ़ा रहे हैं बाबू? अब इससे स्लो पढ़ाएंगे तो समझ जाओ कि तीन साल में अपना सिलेबस खत्म होगा। ठीक है, चलिए अब हम आगे की बात करते हैं। तो मैंने आपको पृष्ठभूमि बताई, क्या बताई कि 1755 में, 1755 में क्या हुआ, पांडिचेरी की संधि हुई, यानी ट्रीटी ऑफ पांडिचेरी हुआ, मैंने पांडिचेरी की संधि हुई। और इस पांडिचेरी के तहत जो आपका गवर्नर बन के आया था गोडेह्यू, उसने क्या कर लिया, अंग्रेजों के साथ समझौता कर लिया, युद्ध को समाप्त कर लिया। लेकिन इसी 1755 में क्या हुआ कि यूरोप में सप्तवर्षीय युद्ध का प्रारंभ हो गया, सेवन ईयर वार शुरू हो गया। और जैसे ही वहां पे ब्रिटेन वर्सेस फ्रांस होता था तो यहां पे भी हो जाता था। तो अब हम तृतीय कर्नाटक युद्ध की बात को समझेंगे। तो मैंने क्या बोला, 1756 ईस्वी में यूरोप में फ्रांसीसियों और अंग्रेजों के बीच में कौन सा युद्ध शुरू हो गया, सप्तवर्षीय युद्ध आपका प्रारंभ हो गया। यानी अब हम इसकी चर्चा करेंगे, देखेंगे कि इस युद्ध में आपका क्या होता है। चलिए जी, बताया जाता है कि भारत में अब क्या हुआ कि वहां पे भी तो अंग्रेजों को रोकना था, लेकिन उनका दुश्मन भारत में भी तो था ना, भारत में भी रोकना था। तो भारत में रोकने के लिए गोडेह्यू के काम का तो बात नहीं था, उसके वश का बात नहीं था, डुप्ले जैसा ही कोई व्यक्ति था चाहिए था। तो फ्रांसीसी सरकार ने सेनापति काउंट डी लाली को कहां पे भेज दिया, एक विशाल सेना के साथ भारत भेज दिया कि आप लाली को, लाली को बोला कि आप जाइए और वहां पे अंग्रेजों को रोकने का प्रयास कीजिए। तो लाली क्या-क्या प्रयास करता है और किस तरीके से अंग्रेज और उसके बीच में होता है, यह बात मैं आपको समझाना चाहता हूं। तो लाली जो था, लाली 1756 में अप्रैल सत्रह सौ अंठावन ईस्वी में कहां पे पहुंच गया, भारत पहुंच गया जी, बंगाल विजय से। और उसी समय क्या हुआ था, सत्रह सौ के प्लासी में प्लासी में प्लासी के युद्ध में आपके क्या हुआ था, अंग्रेज जीत के आए थे, सिराजुद्दौला को पराजित करके आए थे, तो उनका आत्मविश्वास था कि अब हम किसी को भी पराजित कर सकते हैं। और भारत में उनको बंगाल भी प्राप्त हो गया था और बंगाल की जो नवाब थे वो भी उसके क्या बन गए थे, चापलूस, यानी कहने मतलब कि वो उसके जी हुजूरी में लग गए थे। सत्रह सौ सत्तावन में क्या बोला, रॉबर्ट क्लाइव ने वाटसन के सहयोग से बंगाल में फ्रांसीसियों की महत्वपूर्ण बस्ती किस पे, चंद्रनगर पे क्या कर लिया, अधिकार कर लिया। प्लासी के युद्ध में उसको विजय भी मिल गया, यानी फ्रांसीसियों के बंगाल में जो फ्रांसीसियों का बस्ती था चंद्रनगर, उस पर भी अधिकार लिया और प्लासी युद्ध में भी क्या हो गया, जीत गया। चलिए जी, तो प्लासी युद्ध के विजय और साथ ही साथ फ्रांसीसी बस्तियों के ऊपर अधिकार ने और ज्यादा क्या कर दिया, इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी को मजबूत बना दिया। लेकिन भाई लाली आया था तो लाली कुछ ना कुछ तो काम करेगा ना, अपना अपना तो दिखाएगा। तो अब क्या हो गया, जून सत्रह सौ अंठावन ईस्वी में लाली ने क्या किया कि अंग्रेजों की बस्ती जो फोर्ट सेंट डेविड था उस पर कब्जा कर लिया। समझिएगा, लाली आया, अब क्या हुआ, आरंभिक चरण, मतलब युद्ध के दो चरण होते हैं, एक चरण में किसी और पक्ष का पलड़ा भारी होगा, दूसरे में किसी और का भारी होगा, लेकिन अंतिम समय में जिसका भारी होता है वही युद्ध में विजय। जैसे मैंने द्वितीय कर्नाटक युद्ध में दो पक्ष बताए थे, दो चरण, यानी प्रथम चरण में किस तरीके से फ्रांसीसियों का पलड़ा भारी था, दूसरे में आपके अंग्रेजों का पलड़ा भारी हो गया। तो यहां पे क्या देखने को मिलता है, जैसे ही लाली आया उसने अंग्रेजों की बस्ती कहां पे, फोर्ट सेंट डेविड पे कब्जा कर लिया और साथ ही साथ कहां पे घेरा डाल दिया, तंजावुर में। बाद में, लेकिन बाद में मजबूरी बस तंजावुर पे जो घेरा डाला था लाली ने, उस घेरा को उठाना पड़ा। ठीक है जी, अब क्या किया लाली ने, एक गलती कर दी। लाली ने क्या किया कि जो हैदराबाद का उस समय आपका गवर्नर था उसका नाम क्या था, बुसी, फ्रांसीसी गवर्नर, उस बुसी को क्या कर लिया, वापस बुला लिया। यानी अब ये दोनों के दोनों मिल के लड़ने लगे और यही हैदराबाद से बुसी का वापस आना और हैदराबाद को खुला छोड़ना ये अंग्रेजों के पक्ष में चला गया और उन्होंने हैदराबाद को क्या कर लिया, कैप्चर कर लिया। यानी ये जो कूटनीति थी इनकी फेल हो गई। यानी लाली ने क्या कर लिया, हैदराबाद से बुसी को बुला लिया और ये दोनों मिलके अपना क्या करने लगे, संघर्ष करने लगे। अब क्या हुआ, बुसी के हैदराबाद छोड़ने का किसको लाभ हुआ, अंग्रेजों को लाभ हुआ। भाई जब वहां पे मुख्य नेतृत्वकर्ता फ्रांसीसी कोई है ही नहीं और मामला कहां पे फंसा हुआ है, एक हैदराबाद में एक कर्नाटक में, तो अंग्रेजों को तो ऐसे ही हैदराबाद में प्राप्त हो गया लाभ, यानी हैदराबाद में अंग्रेजों को क्या हो गया, लाभ हो गया। अंग्रेज कर्नल फोर्ड ने क्या किया, उत्तरी सरकार पे अधिकार कर लिया। हैदराबाद का शासक जो था सलावतगंज, जो सलावत जंग, जो किसका भाई था, नासिर जंग का, ये सलावत जंग पहले किसके पक्ष में था, फ्रांसीसियों के पक्ष में था, लेकिन अब इसने अपना पक्ष बदल दिया और ये किसके पक्ष में चला गया, ब्रिटिश के पक्ष में चला गया। किसके पक्ष में चला गया, ब्रिटिश के पक्ष में। यानी हैदराबाद में भी फिर ब्रिटिशर्स को अपना शासक मिल गया और कर्नाटक में उन्होंने मोहम्मद अली को तो अपना शासक बना ही दिया है, चंदा साहब को हटा के। तो सत्रह सौ उनसठ में क्या हुआ कि अंग्रेजी सेनानायक कुक और विशाल सेना के साथ मद्रास पहुंचा। अब यही सत्रह क्या होता है आपके वांडीवास का युद्ध होता है। क्या होता है? वांडीवास का युद्ध। कब? 22 जनवरी 1760 ईस्वी को। और इस वांडीवास के युद्ध में जो अंग्रेजी सेना के जो आपके नेतृत्वकर्ता होता है उनका नाम आयरकोट, और फ्रांसीसी के तरफ से काउंटर डी लाली। और इस वांडीवास के युद्ध में आपके फ्रांसीसियों को पराजय मिलता है और अंग्रेजी सेना जीत जाती है। और इस वांडीवास के युद्ध में पराजय के साथ ही आपके अंग्रेजी सेना का वर्चस्व कायम हो जाता है भारत में, और फ्रांसीसियों का क्या होता है आपका दुर्भाग्य, मतलब उनका पूरा का पूरा जो है अब यहां से मामला खत्म, बोरिया बिस्तरा समेटो और पहुंचो फ्रांस। तो मैंने क्या बताया किस तरीके से क्या क्या हुआ, और लास्ट में वांडीवास का युद्ध हुआ। कब हुआ? 22 जनवरी 1760 को। और इस वांडीवास के युद्ध में आपके काउंटर डी लाली जो कि फ्रांसीसी सेनापति थे और आयरकोट अंग्रेजी सेनापति थे, लाली की पराजय हुई, यानी फ्रांस पराजित हो गया और ब्रिटेन आपका क्या हो गया, जीत गया। और इस प्रकार से अंग्रेजों का वर्चस्व यहाँ पे फिर से स्थापित हो गया और फ्रांसीसी जो आपकी एक शक्ति थी अंग्रेजों के सामने उसको भी खत्म कर दिया। यानी आपने क्या समझा कि भाई सत्रह सौ उनसठ में, आपको पता है ना, एक बार मैं आपको चर्चा करना चाहता हूं। ये देखिए 1611 में कौन सी लड़ाई हुई थी? स्वाली हॉल की लड़ाई हुई थी। कौन सी लड़ाई हुई थी? स्वाली हॉल की लड़ाई हुई थी। इस स्वाली हॉल की लड़ाई से पुर्तगालियों को समाप्त कर दिया। सत्रह सौ उनसठ में आपकी वेदरा का युद्ध हुआ था। क्या हुआ था? वेदरा का युद्ध हुआ था। इसमें अंग्रेजों ने डच को समाप्त कर दिया और क्या किया, फिर डेनमार्क ईस्ट इंडिया जो कंपनी थी उसको तो खरीद ही लिया, डेनमार्क को क्या कर दिया, खरीद लिया। अब आपके पास क्या बचा? फ्रांसीसी बचा। यानी 1760 में वांडीवास के युद्ध के माध्यम से, कौन से युद्ध के माध्यम से? वांडीवास के युद्ध के माध्यम से आपको किसको पराजित कर दिया? फ्रांस को। यानी धीरे-धीरे अंग्रेजों ने क्या किया, पूरा का पूरा अपनी शक्ति जो है स्थापित कर लिया और जितने उसके प्रतिद्वंद्वी थे, 1611 में स्वाली हॉल की लड़ाई में पुर्तगालियों को बाहर कर दिया, सत्रह सौ उनसठ के वेदरा के युद्ध में डचों को बाहर कर दिया, डेनमार्क को खरीदी लिया और 1760 में वांडीवास युद्ध में फ्रांसीसियों की खत्म कर दिया। यानी 1761 में अंग्रेजों ने पांडिचेरी को अपने अधिकार कर लिया और अगले एक वर्ष के भीतर फ्रांसीसी भारत के अधीन सारे भूभाग अपने क्या करे, खो बैठे, यानी पराजित हो गए। यानी फ्रांसीसियों का क्या हो गया यहाँ पे, डिक्लाइन, पतन हो गया। अब क्या हुआ, पेरिस की संधि, यानी सप्तवर्षीय युद्ध जो आपके यूरोप में चल रहे थे वो भी समाप्त हो गया सत्रह सौ तिरसठ में। लेकिन उससे पहले ही भारत में आपके फ्रांसीसियों की सत्ता समाप्त हो गई थी। और ये यूरोप में जो यूरोप में आपके जो चल रहा था फ्रांस वर्सेस ब्रिटिश, वो भी पेरिस की संधि के साथ समाप्त हुआ। और इस पेरिस की संधि में क्या-क्या बातें बताई गई कि सप्तवर्षीय युद्ध समाप्त हुआ, फ्रांसीसियों को भारत स्थित उनके सारे कारखाने क्या कर दिए गए, वापस कर दिए गए। लेकिन बोला गया कि आपको सारे कारखाने वापस दिए जाते हैं, भारत में फिर से आपको सारा कारखाना मिल जाएगा, लेकिन उस कारखाने की किलेबंदी नहीं कर सकते हैं, वहां पे आप सैनिक डेरा नहीं रख सकते। यानी कहने का मतलब कि फ्रांसीसी अब सिर्फ भारत में क्या कर सकते हैं, केवल व्यापार कर सकते हैं, एक दुकानदार की भूमिका में, एक मालिक की भूमिका में नहीं रह सकते हैं। और वो मालिक अब कौन रहेगा, तो अब मालिक रहेगा ब्रिटिश, यानी अब मालिक कौन रहेगा, तो भाई अंग्रेज अब मालिक रहेगा। और इस प्रकार से भारत में अंग्रेजों की विस्तार की नीति शुरू होगी। और नेक्स्ट क्लास से मैं आपको यही बताऊंगा कि कैसे कैसे इन्होंने अपना विस्तार पूरे संपूर्ण भारत में किया। अभी आप लोगों के साथ क्वेश्चन है, आप लोग बताइए कि आपको समझ में आया कि नहीं। जल्दी से बता दीजिए आप सारे के सारे साथी कि आपको पूरी की पूरी बात अच्छे तरीके से समझ में आई कि नहीं। अगर आ गई है तो बता दीजिए। हाँ, पेरिस की संधि सत्रह सौ तिरसठ में। अगर आप लोगों को अच्छा लग रहा होगा तो आप लोग क्लास को शेयर और लाइक जरूर करिएगा, क्योंकि अब मैं कभी भी इस बात को क्लास में बोलूंगा नहीं शेयर और लाइक के लिए। तो अगर अच्छा लगता है तो आप लोग करना, नहीं लगता है तो कोई दिक्कत नहीं है, वो आपके ऊपर ये बात है, ठीक है। आप लोग, आप लोग किसी को बनाते हो, आप लोग ही किसी को बिगाड़ते हो। अगर आपने सोच लिया है कि इस क्लास को सपोर्ट नहीं करना है तो मैं क्यों बोलूं, अपना क्यों समय बर्बाद करूं और क्यों अपना टाइम बर्बाद करूं और आप लोगों को ज़बरदस्ती बोलूं, क्योंकि बहुत सारे साथी इनमें उनको बुरा भी लगता है कि सर आप ये सब क्या करते हैं। तो मैंने आप लोगों के ऊपर छोड़ दिया है, केवल हमारा काम है पढ़ाना, उसके बाद आपका काम है जो मन करे आप लोग करिएगा। चलिए जी, क्वेश्चन नंबर वन आपके सामने आता है और आप लोग बताइए जी क्वेश्चन नंबर वन क्या है। तो क्वेश्चन नंबर वन पूछ रहा है कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने बंबई किससे लिया था, बंबई किससे लिया था? आप लोग बताइए आंसर, बंबई किससे लिया था? चलिए जी, किससे लिया था? तो मैंने बताया था कि सोलह सौ इकसठ में, सोलह सौ इकसठ में शादी हुआ था जो ब्रिटिश का जो सम्राट था उसका, और साथ ही साथ जो पुर्तगाल की जो राजकुमारी थी कैथरीन उसका, उसी में, उसी शादी में दहेज के रूप में या गिफ्ट के रूप में पुर्तगालियों ने आपको ईस्ट इंडिया कंपनी, यानी कहने का मतलब कि किसको, शासक को सौंपा बंबई, और बंबई उस ब्रिटेन के सम्राट ने ईस्ट इंडिया कंपनी को 10 पाउंड के वार्षिक रेंट पे किसको सौंप दिया, ईस्ट इंडिया कंपनी को। तो बात समझ में आ गया। तो वन का आंसर क्या होगा, डी, आप लोगों का एकदम करेक्ट आंसर है। चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टू आज का क्या है, ईस्ट इंडिया कंपनी के किस अंग्रेज गवर्नर को औरंगजेब द्वारा भारत से निष्कासित किया गया था? किस गवर्नर जनरल को, किस गवर्नर को औरंगजेब द्वारा भारत से निष्कासित किया गया? क्वेश्चन नंबर टू का आंसर बताइए आप लोग। क्वेश्चन नंबर टू का आंसर बताइए आप लोग, सारे के सारे लोग जल्दी से बता दीजिए, क्योंकि टाइम अपने पास कम है, चार पांच मिनट टाइम बचा है, तो हम लोगों को पूरा भी करना है। जल्दी बता दीजिए आप लोग।
जी जी साक्षी, हमको पता है डॉरी क्राइम है बहन, हम नहीं बोल रहे हैं कि दहेज, वो जो इतिहास में था वो भी तो पढ़ाना पड़ेगा। मैं बोला कि दहेज में नहीं लिया और क्वेश्चन आ गया तो आप ही गाली दोगे फिर हमको। क्वेश्चन नंबर टू का आंसर क्या होगा? बी। जॉन चाइल्ड, आपको पता है कि इसने क्या किया था, तो इसने बाबू मक्का जाने वाले जितने भी तीर्थयात्री थे उसको क्या किया था, बंदी बना लिया था। जब बंदी बना लिया तो जो आपका वो था गुस्सा गया और उसने क्या किया, बोला कि इसको भारत से बाहर निकालो। वो कौन था? John Child. Question number three का आंसर बताइए आप सारे के सारे साथी। क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर क्या होगा? निम्नलिखित में से प्रथम कर्नाटक युद्ध का तात्कालिक कारण क्या था? कि कर्नाटक युद्ध के वो कौन से कारण थे जिसके चलते कर्नाटक युद्ध आरंभ हो गया? जल्दी से बताइए आप लोग, क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर बताइए, सोच समझ के बताना। एक होता है कारण और एक होता है तात्कालिक कारण। तात्कालिक कारण का मतलब कि कौन सी बात थी जिसके चलते अभी युद्ध आरंभ हो गया। कारण बहुत सारे हो सकते हैं लेकिन तात्कालिक कारण केवल एक होते हैं। चलिए जी, क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर बताओ साथियों आप लोग कि प्रथम कर्नाटक युद्ध का तात्कालिक कारण कौन सा था। वेरी गुड, थ्री का आंसर क्या होगा? डी होगा, एकदम करेक्ट आंसर दिया है। अंग्रेजों ने क्या किया, फ्रांसीसी जहाजों का अधिग्रहण कर लिया, उसके चलते ही आपके क्या हो गया, प्रथम कर्नाटक युद्ध आरंभ हो गए। मतलब तत्कालिक कारण की कारण तो बहुत सारे थे लेकिन इसके चलते आपके युद्ध आरंभ ही हो गए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फोर, कर्नाटक का युद्ध किनके किनके बीच में लड़ा गया? कर्नाटक का युद्ध किनके किनके बीच में लड़ा गया, जल्दी से बताएंगे। क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर बताएंगे आप लोग, किनके किनके बीच में लड़ा गया कर्नाटक का युद्ध? अंग्रेज और फ्रांसीसियों के बीच में, हैदर अली और मराठों के बीच में। एकदम आसान सा क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर बताइए आप लोग, फोर का बताओ साथी आप लोग जल्दी से। क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर बताइए, और जो भी आप लोग आंसर दे रहे हैं ना एकदम करेक्ट दे रहे हैं, उसमें कहीं पे भी आपकी कोई गलती नहीं है, तो बहुत बढ़िया, शानदार। क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर क्या होगा? ए होगा, यानी अंग्रेज और फ्रांसीसियों के बीच में लड़ा गया। ये इनडायरेक्टली डायरेक्टली क्या दिख रहा था, अगर देखने की बात करें हम लोग तो वो दिख रहा था कि लग रहा था कि भाई ये किसके किसके बीच में, तो कर्नाटक के नवाब के पद के लिए हो रहा है, लेकिन डायरेक्टली वो हो किसके लिए रहा था, तो उन दोनों के बीच में हो रहा था। क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर बताइए अगर आप लोगों को पता है तो। क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर बताइए सारे के सारे साथी। मैंने क्या बताया कि प्रथम कर्नाटक युद्ध किस संधि के तहत समाप्त हुआ, द्वितीय कर्नाटक युद्ध किसके साथ हुआ, किस संधि के तहत, तृतीय कर्नाटक युद्ध किसके तहत हुआ, यह भी बताइए, सारे के सारे लोग बताइए, जल्दी से बता दीजिए आप लोग। क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर, क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर बता दो आप लोग अगर आपको पता है तो। हाँ, फोर का ये सही है गीता, अब आगे बताओ ना, क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर तो बता दो कि क्या होगा।
फाइव का सी होगा। यानी कहने का मतलब कि आप लोगों ने करेक्ट बताया है। आप जानते हो ना कि जो प्रथम कर्नाटक युद्ध था वो क्या था आपकी, वो अनिर्णायक युद्ध था। यानी कहने प्रथम की क्या बताया, प्रथम कर्नाटक युद्ध किस संधि के तहत हुआ था? एक्सला सापेल की संधि के तहत आपका खत्म हुआ था। जो तृतीय कर्नाटक युद्ध था वो किसके तहत हुआ था? तो वो आपके पेरिस की संधि के तहत सत्रह में। जो द्वितीय कर्नाटक युद्ध था वो क्या रहा? अनिर्णायक, यानी उसमें कोई भी न जीता न कोई हारा। प्रथम मैसूर युद्ध, इसमें क्या हुआ था? हैदर अली ने ब्रिटिशों को पराजित कर दिया था। तो आंसर क्या होगा? सी होगा। एकदम आप लोगों ने सही बताया। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं कि ये आंसर आप लोगों को पता है तो बता दीजिए आप लोग। क्वेश्चन नंबर सिक्स ये मैंने कराया भी है कि उस क्षेत्र की पहचान करें जहां से यूरोप वासियों को सर्वोत्तम सोरा और अफीम प्राप्त होता था। सोरा और अफीम प्राप्त होता था, उस क्षेत्र की पहचान कीजिए, उस क्षेत्र का नाम क्या था। अगर आप लोगों को अच्छा लग रहा हो सेशन तो आप लोग लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, नहीं लगे तो फिर कोई फोर्सफुली बात नहीं है, अच्छा लगे तब करना है। क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर बताइए आप लोग, जल्दी से बता दो। पांच का सी सही है, सबका सही है। आप लोग नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए, क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर बताइए आप लोग। क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर बता दो। क्या बोल रहे हैं कि भाई वो जगह का नाम बताइए जहां से इनको क्या प्राप्त होता था, तो जहां से इनको अफीम और सोरा प्राप्त होता था। तो आंसर क्या हो जाएगा? शिवेंद्र गिरी ने एकदम करेक्ट आंसर है, वो आंसर क्या है? बिहार, यानी बिहार से इनको प्राप्त होता था। तो आप लोग नोट कर लेना, सिक्स का आंसर क्या होगा? ए होगा, बिहार। चलिए जी क्वेश्चन नंबर सेवन में आते हैं, देखते हैं कि क्या आपका क्वेश्चन बोल रहा है। अंग्रेजी शासनकाल में भारत का कौन सा क्षेत्र अफीम उत्पादन हेतु प्रसिद्ध था? क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर बताइए, कौन सा क्षेत्र अफीम के उत्पादन हेतु प्रसिद्ध था? बिहार, गुजरात, दक्षिणी भारत और असम। क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर बताइए, सेम क्वेश्चन है, आंसर बता सकते हैं आप लोग, जल्दी से बता दो आप लोग। क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर बता दीजिए, बिहार। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका? इसका भी आंसर ए हो जाएगा। चलिए आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। लास्ट क्वेश्चन क्या है? निम्नलिखित यूरोपियों में से कौन सा एक स्वतंत्रता पूर्व भारत में व्यापारी के रूप में सबसे अंत में आए? यानी सबसे अंत में आने वाले जो व्यापारी थे यूरोपीय कंपनी में वो कौन थे, उसका आंसर आप लोग बताइए। क्वेश्चन नंबर एट का आंसर बताओ क्या होगा आप लोगों का। लास्ट क्वेश्चन आज का बताइए कि क्या होगा आंसर आप लोगों का। क्वेश्चन नंबर एट, सबसे अंत में जो आने वाले थे उसका आंसर बताइए आप लोग। सबसे अंत में कौन आए थे व्यापारी के रूप में, सबसे अंत में कौन आए थे? तो मैंने आपको एक ऑर्डर बताया था पीडीईएफ करके, पीडीईडीएफ बताया था मैंने, उसके तहत आप पता लगा सकते हैं और याद भी किए होंगे आप, तो आप लोग आंसर बता दीजिए। देखिए जी कोई इंग्लिश बता रहा, चलो एट का डी, यानी आप लोग एकदम करेक्ट आंसर बताए। कौन आया था आपका? पुर्तगाली। तो सबसे ये क्या बोले रूप में सबसे अंत में आए, तो सबसे अंत में कौन आया आपका? फ्रांसीसी। जिन लोगों ने पुर्तगाली बोला गलत, सबसे पहले कौन आया? पुर्तगाली, फिर कौन आया आपका? डच, फिर कौन आया आपका? इंग्लिश, फिर कौन आया आपका? डेन, सबसे लास्ट में कौन है? फ्रांसीसी। तो क्वेश्चन क्या पूछा है कि व्यापारी के रूप में सबसे अंत में आए। तो सबसे अंत में कौन आया? फ्रांसीसी। और सबसे पहले कौन आया? पुर्तगीज। ठीक है जी, तो इस क्लास को हम लोग यहीं पे समाप्त करते हैं। आप लोग जरूर बताना कमेंट के माध्यम से कि आपको ये क्लास कैसी लगी। अगर आपको अच्छा लगता है तो आप लोग करिएगा, नहीं अच्छा लगता है तो कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। मन लगा के पढ़ो और अच्छे तरीके से चीज़ों को समझो और बार बार रिवीजन कीजिए। फिर मिलते हैं कल के क्लास में नेक्स्ट नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए और बार बार रिवीजन कीजिए। जय एग्जामपुर, कर विजय एग्जामपुर। जय हिंद साथियों।